कहते हैं कि ईश्वर के लिखे को, विधाता के लिखे को कोई नहीं मिटा सकता। लेकिन आज मैं जिस दरबार की बात कर रहा हूं, उस देवता को भगवान श्री कृष्ण ने खुद ये वरदान दिया है कि अगर मैं किसी के भाग्य में लिख दूं दुख दर्द और गरीबी, और वो तेरे दर पे आके तुझसे अरदास करे, तो हे श्याम, तुझको ये ताकत है कि तू उसके भाग्य को भी बदल सकता है। ये वरदान मेरे श्री कृष्ण भगवान ने खाटू श्याम बाबा को दिए, बर्बरीक जी को दिए। तो मित्रों, ऐसे भगवान श्री खाटू श्याम बाबा के दर पे अगर आप निशान चढ़ाना चाहते हैं, मनोकामना पूर्ति निशान, जो कि फागुन में लाखों करोड़ों लोग पूरी दुनिया से आके खाटू धाम में आके चढ़ाते हैं, अगर आप भी वो चढ़ाना चाहते हैं तो उसको चढ़ाने की पूरी विधि मैं अपने वीडियो में बता रहा हूँ। मेरी वीडियो पूरे देखें मित्रों, और जो भी आपके खाटू श्याम प्रेमी जो आपसे जुड़े हुए हैं, आपके निकटवर्ती लोग हैं, उन सबको ये निशान की विधि उनको बताएं ताकि उनकी मनोकामना पूरी हो सके और बाबा श्याम की संपूर्ण कृपा उनको भी मिले और जो ये शेयर करेगा उसको भी मिलेगी। जय श्री श्याम। मित्रों, फागुन का महीना शुरू हो चुका। फागुन का महीना जो कि भगवान कृष्ण और राधे रानी का बहुत ही प्यारा महीना है और इस महीने का एक विशेष महत्व है। जी हाँ मित्रों, जो लोग बाबा खाटू श्याम के बारे में जानते होंगे वो ये ज़रूर जानते होंगे कि बाबा खाटू श्याम जी को फागुन का महीना बहुत ही प्रिय है, क्योंकि फागुन शुद्धि एकादशी को ही भगवान खाटू श्याम जी इस धरती पर प्रकट हुए थे खाटू नगरी में। तो अब आप ये जानिए, फागुन के महीने में खाटू नगरी में जो भी बंदा बाबा श्याम को निशान, जिसे कि ध्वज कहते हैं, जो ऐसा ध्वज जिस पे जय श्री श्याम लिखा हो, भगवान कृष्ण की फोटो या भगवान श्याम बाबा की फोटो लगी हो, उसको हम निशान कहते हैं। वो निशान जब कोई बंदा, कोई भी भक्त भगवान श्री खाटू श्याम जी के चढ़ाता है तो भगवान खाटू श्याम बहुत प्रसन्न होते हैं और उसकी हर मनोकामना को पूरी करते हैं। मित्रों मित्रों ये कलयुग के देव हैं और इनके पास वो पावर है। भगवान श्री कृष्ण ने अपनी 16 कलाएं खाटू श्याम बाबा को दी थी और उन्हीं कलाओं के कारण आज खाटू श्याम बाबा का आप देख रहे हो पूरी दुनिया के अंदर इनका पावर, पूरी दुनिया में इनके भक्त हैं।
इंडिया ही नहीं, इंडिया से बाहर भी लाखों लोग इनके भक्त हैं, इनके फॉलोअर्स हैं और वो बाबा पे अनन्य विश्वास करते हैं, क्योंकि बाबा हर किसी के मनोकामना पूर्ण करता है और इम्पॉसिबल से इम्पॉसिबल कामना काम को भी पूरा करता है। जिस पे बाबा की कृपा हो जाए उसका तो कहना ही क्या। मैं खुद 10 साल से भी ज़्यादा समय से भगवान श्री खाटू श्याम बाबा से जुड़ा हुआ हूँ और रियल में फील करता हूँ, और जो मेरे साथ जो मेरे लोग जुड़े हुए हैं वो रियल में फील करते हैं कि इनकी जो कृपा है वो अपरंपार है और इनकी जो पावर है वो अपरंपार है। तो मित्रों, आज मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि जो भी लोग भगवान श्री खाटू श्याम बाबा को फागुन के अंदर या किसी भी महीने में निशान चढ़ाना चाहते हैं तो वो क्या करें। 12 मार्च 2024 से फागुन का मेला शुरू हो रहा है। ये मेला 21 मार्च 2024 तक चलेगा। इस दौरान अगर आप खाटू धाम पधारते हैं तो आप निशान भी चढ़ा सकते हैं और बिना निशान भी आके बाबा के दर्शन कर सकते हैं। ये आपकी इच्छा है, जैसा आप चाहें। इस दौरान सभी भक्तों के लिए खाने पीने के लिए भंडारों की व्यवस्था होगी। उसमें भक्तजनों के द्वारा बहुत ही बढ़िया खाने पीने, रहने सोने सबकी व्यवस्थाएं की जाएंगी। तो जो भी भक्त आना चाहें, बाबा श्याम जिसको बुलाता है वही इस दर पे आता है मित्रों। पर अपने मन से इच्छा जरूर व्यक्त करें, जब भी बाबा आपको बुलाएंगे। मन से इच्छा करें, अरदास करें और बाबा से बोले कि बाबा हमें बुलाएं। आप मेरा वीडियो देख के ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर करें। <clears throat> मित्रों, लाखों लोग ऐसे होते हैं, लाखों लोग ऐसे होते हैं जो पहली बार फागुन मेले में खाटू श्याम जी आते हैं। लाखों ऐसे होते हैं हर साल। तो अगर आप आज तक खाटू श्याम जी नहीं गए हैं तो क्या पता इस बार आपका नंबर लग जाए। इसलिए बाबा से अरदास ज़रूर करें। अब मित्रों, उसके लिए करना क्या होगा, देखिए मैं आपको सबसे पहले मैं आपको बेसिक चीज़ बताऊं कि आपको खाटू श्याम जी जाने के लिए, खाटू श्याम जी जो कि राजस्थान के सीकर नगरी में स्थित है, बाई फ्लाइट अगर आप आना चाहें तो आप जयपुर डायरेक्ट आ सकते हैं। जयपुर से फिर आप टैक्सी या बस करके खाटू धाम पहुंच सकते हैं डायरेक्ट। और अगर आप ट्रेन से आना चाहते हैं, ट्रेन से आपको दिल्ली से Ringas की कनेक्टिविटी मिल जाएगी आपको। तो आपको Ringas स्टेशन आपको सर्च करना है रेलवे में और Ringas स्टेशन पे आप पहुंच जाएं। Ringas स्टेशन से ही बाबा के निशान यात्रा शुरू होती है मित्रों। अब मैं शुरू करता हूं मित्रों, निशान यात्रा के दौरान आपको क्या क्या करना चाहिए, निशान यात्रा कैसे करनी चाहिए। सबसे पहले मित्रों, जब भी आप निशान यात्रा शुरू करें, या तो आप अपने घर से निशान यात्रा शुरू करते कर सकते हैं जो कि एक पैदल यात्रा है, या फिर आप तो या तो आप अपने घर से निशान यात्रा शुरू कर सकते हैं, या फिर आप अपने Ringas पहुंचे सबसे पहले, Ringas से वहाँ किसी भी शॉपकीपर से, दुकानदार से एक shyam baba ka nishan ले लें। shyam baba ka nishan लेके वहीं Ringas में मंदिर बना हुआ है, Ringas मंदिर में आप दर्शन करें और <clears throat> भगवान श्री श्याम जी का वहाँ पे प्रॉपर तरीके से निशान का पूजन करें। निशान का पूजन कैसे किया जाता है वो मैं आपको बता दूं। सबसे पहले नहा धो के स्वच्छ साफ सुथरे वस्त्र पहनकर आप Ringas मंदिर में निशान लेके जाएं। वहाँ जाके भगवान के रोली और मोली, जो निशान है वो निशान नहीं है, साक्षात श्याम बाबा मान के उनके रोली और मोली कीजिए, तिलक कीजिए। और जो भी लोग आपके साथ जाए हैं आप सब लोग भी रोली मोली तिलक कीजिए। इसके बाद आपको हनुमान जी का और श्याम बाबा श्याम बाबा का पूजन करना है। पूजन के लिए मित्रों क्या करना है मैं आपको बता दूं। सबसे पहले मैं महिलाओं के लिए बता दूं। <clears throat> महिलाओं को अपना सुहाग अमर रखने के लिए, सुहागन बने रहने के लिए जो बाबा का निशान है उस निशान के कॉर्नर पे सिंदूर की टीकी लगानी है। इससे उनका सौभाग्य बना रहेगा और उनका सुहाग अमर रहेगा। ये मैं महिलाओं बहनों के लिए बता रहा हूँ, ये हमारे पूज्य महाराज श्री ने बताया था तो मैं आपको बता रहा हूँ मित्रों। इसके बाद मित्रों आपको क्या करना है, आपको संकल्प लेना है। हाथ में जल लेके संकल्प लेना है कि मैं इस जगह से बाबा श्याम की निशान यात्रा शुरू कर रहा हूँ, हे प्रभु मुझ पर कृपा करें और मुझ जो भी आपकी मनोकामना है वो बोल के कि मुझे इस यात्रा को पूर्ण करने में आप पूरा अपना कृपा। कहने का मतलब है आप संकल्प लें कि हे प्रभु मैं अपनी मनोकामना पूर्ण पूर्ण करने के लिए और आपकी प्रभु कृपा प्राप्त करने के लिए Ringas से निशान उठा रहा हूँ और निशान यात्रा में खाटू धाम तक मैं इसको सकुशल लेके जाऊँ, इसके लिए आप मुझ पर कृपा करें ताकि मैं इस निशान यात्रा को कंप्लीट कर सकूं, निशान यात्रा को पूर्ण कर सकूं। ये आपको संकल्प लेके बोलना है। अपने अपना नाम, अपने पिता का नाम, गोत्र वगैरह जो भी जो अपन नॉर्मल संकल्प में होते हैं वही संकल्प हमको करना है। फिर हमको मित्रों क्या करना है, इसके बाद गंध, अक्षत, धूप, दीप, नैवेद्य और प्रसाद। अगर चूरमा और खीर चूरमा का बाबा का फेवरेट भोजन है, अगर आप खीर चूरमा आपके पास अवेलेबल है तो उसका भोग लगाएं, नहीं तो कोई भी आप मिठाई ले लें बाहर से, बर्फ़ी वगैरह का, उसका भोग लगा के बाबा के। और क्या नाम है, श्याम बाबा और हनुमान जी की आप आरती करें, श्याम बाबा और हनुमान जी की आरती करें और उसके बाद बाबा की जोत ले लें। जोत वहाँ पॉसिबल नहीं तो आप दीपक जला लें बाबा का और आप उससे आरती करेंगे, वहीं से आप बाबा की जोत ले लें। अब आप जोत लेने के बाद क्या करें, सभी जो जो निशान चढ़ाना चाहते हैं वो वो उस निशान को उठा लें और सब मिलके बोले जोर से जय श्री श्याम। आप जय श्री श्याम और श्याम बाबा के जयकारे लगाते हुए आप उस मंदिर से बाहर निकलिए और जोर जोर से जयकारे, पांच जयकारे जो हैं श्याम बाबा के फेवरेट मैं आपको बता दूं, हारे के सहारे की जय, श्याम प्यारे की जय, khatunaresh की जय, शीश के दानी की जय और कलयुग के अवतारी की जय। ये बाबा श्याम के, और जय श्री श्याम तो है ही है, ये जो बाबा श्याम के फेवरेट जयकारे हैं, ये इसके अलावा जो भी आपको जयकारा आता हो बाबा श्याम का, वो लगाते हुए, इसको लहराते हुए बाबा श्याम के निशान को आप प्रस्थान करें खाटू धाम की ओर। मित्रों, जब आप खाटू धाम की ओर प्रस्थान करेंगे तो आपके मन में ऐसी ज़बरदस्त फीलिंग आती आनी चाहिए कि जैसे मैं खाटू श्याम बाबा को, निशान को नहीं, खाटू श्याम बाबा को लेके जा रहा हूँ और खाटू श्याम बाबा को अपने साथ लेके जा रहा हूँ, अपने मस्तक पे विराजमान करा के उनको लेके जा रहा हूँ। इस तरह की फीलिंग आपके मन में आनी चाहिए और पूरे भाव से मित्रों आप इस यात्रा को पूरा कीजिए। यात्रा के दौरान टाइम टाइम पे आप भगवान बाबा के भजन गाते रहें। अपने मोबाइल में आप खाटू श्याम बाबा के भजन गा सकते हैं, भजन लगा सकते हैं। आपस में फालतू की बातें ना करें, ज़्यादा से ज़्यादा कोशिश करें भगवान के भजन गाएं, भगवान श्री कृष्ण के, राधे रानी के, जो भी देवी देवता, हनुमान जी महाराज, इनके भजन गाते हुए, श्याम बाबा के भजन गाते हुए आप इस यात्रा को पूरा करें। और रास्ते में कहीं भी एक विशेष बात बता दूं मैं, बहुत सारे भंडारे लगे रहते हैं। देखिए, अगर हो सके तो, मैं मना नहीं करता, अगर हो सके तो आप भंडारे में इस समय जब आप निशान लेके जाएं तो कुछ भी खाए पिए ना तो बहुत अच्छा रहेगा। रीज़न क्या है? क्योंकि आपको पवित्रता का ध्यान रखना है निशान में, निशान की पवित्रता का बड़ा ध्यान रखना है। तो निशान की पवित्रता का ध्यान रखने के लिए आप इधर उधर खाएंगे, ऊँटे झूठे हाथ लग जाएंगे तो निशान की पवित्रता भंग हो जाती है। तो ऐसा न करें, उसको पूरी पवित्रता के साथ। काफ़ी लोग तो व्रत भी रखते हैं कि जब तक निशान अर्पित न कर दे, जब तक कुछ खाते पीते नहीं है। लेकिन आप अपने पैसे से बाजार से चाय पानी नाश्ता कुछ भी कर सकते हैं, अपने पैसे से खरीद के, कोई दिक्कत नहीं है, साफ़ सुथरे किसी भी जगह से लेके। <clears throat> वैसे तो सभी भंडारे में भगवान का प्रसाद ही है, बाबा का प्रसाद ही है, लेकिन मैं फिर भी कहूँगा कि एक, चूँकि काफ़ी बड़े लोगों से मैंने सुना है, बड़े लोगों का ये बारे में ये प्रोटोकॉल है कि जब आप निशान लेके जाते हैं तो उसमें पवित्रता का ध्यान रखें, तो इधर उधर कहीं भी बार बार मुँह झूठा ना करें। जो भी खाना एक ही बार खा पी के आप निशान लेके जाएं और पूरे भाव से निशान को बाबा का नाम लेते हुए आगे बढ़ते रहें। मित्रों <clears throat> मित्रों जब ये निशान आप खाटू धाम पहुंच जाएं तो तोरण द्वार पे जाके वहाँ मत्था टेकें, मत्था टेके जय श्री श्याम बोलें और उसके बाद खाटू मंदिर में जाके आप ये निशान श्याम बाबा के मंदिर में अर्पित कर दें। और निशान अर्पित करने के बाद आप एक चीज़ हमेशा ध्यान रखें, आप वापस होते हुए हनुमान जी के दर्शन करते हुए आएँ। अगर आप हनुमान जी का भी निशान लेके जा रहे हैं तो वो हनुमान जी का भी निशान उनको अर्पित करें और उनको धन्यवाद करें कि आपकी कृपा से मेरी ये निशान यात्रा पूर्ण हुई।
इसके अलावा अगर आपको वहाँ से निशान मिल जाता है, जैसे जाते समय कई बार निशान उतारे हुए निशान वो दे देते हैं मंदिर के जो प्रशासन के लोग हैं, वो भी निशान अगर आपको मिल जाता है तो आप अपने घर पे ले आएँ और घर पे लाके मित्रों उस निशान को आप अपने घर के छत पे लगा दें। ये मानिए कि आप वो निशान नहीं ला रहे हैं, साक्षात खाटू श्याम बाबा को अपने हृदय में बसा के आप अपने घर में ला रहे हैं। और मित्रों कहते हैं श्याम बाबा की तो ऐसी कृपा है इस कलयुग के अंदर कि हर तरह से हारा हुआ इंसान, हर तरह से हारा हुआ इंसान अगर बाबा श्याम के दर पे आके बाबा श्याम को अरदास लगाता है तो उसका काम बनने से कोई भी नहीं रोक सकता मित्रों। इसीलिए तो मित्रों इस पर एक भजन भी बना हुआ है, हारा हूँ बाबा पर तुझ पे भरोसा है, जीतूंगा एक दिन मेरा दिल ये कहता है। क्योंकि खाटू श्याम बाबा की शक्ति ही ऐसी है कि जो इनके दर पे नतमस्तक हो जाता है, जो इनके आगे सर झुका देता है और जो कह देता है बाबा तू मेरा मैं तेरा, फिर बाबा उसको संभाल लेते हैं, फिर उसको कहीं जाने की ज़रूरत नहीं है, कहीं परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। खाटू श्याम बाबा और हनुमान जी महाराज की कृपा उस पर ज़बरदस्त बरस जाती है मित्रों। मित्रों ये मेरा सच्चा अनुभव है और जाने कितने श्याम प्रेमियों को मैं जानता हूँ, उनके साथ मेरा सच्चा अनुभव है कि जो भी खाटू श्याम बाबा के निशान चढ़ाता है उसकी हर मनोकामना पूर्ण होती है। मित्रों इसी के साथ मैं इस अपनी वाणी को विराम देता हूँ और साथ ही मैं ये भी कहना चाहूँगा कि जितने भी श्याम प्रेमी आपके ग्रुप में हैं, जितने भी श्याम प्रेमी हैं या जिन्होंने भी खाटू श्याम बाबा के बारे में सुना है और खाटू श्याम जाना चाहते हैं, ये वीडियो उन तक ज़रूर पहुंचाएं ताकि उन्हें पता लग जाए कि खाटू श्याम बाबा के निशान चढ़ाने का तरीका क्या है और वो पहली बार ही निशान पूरी विधि विधान और पूरे तरीके से चढ़ाएं मित्रों। और लास्ट में मित्रों एक बात कहना चाहता हूँ, अगर भूली चूकी हो जाए कोई बात नहीं, बाबा से माफ़ी मांग लें, पर एक चीज़ में भूली चूकी नहीं होनी चाहिए, वो होता है आपका भाव। आपका भाव कभी कम नहीं होना चाहिए, आपका भाव पूरा होना चाहिए, भाव पूरा सॉलिड होना चाहिए और मन में एक ही भाव होना चाहिए कि बाबा तू मेरा और मैं तेरा, बाबा तू मेरा और मैं तेरा, बाबा तू मेरा और मैं तेरा। मेरा कोई ना सहारा बिना तेरे, गोपाल सांवरिया मेरे, मेरा कोई ना सहारा बिना तेरे, खाटू श्याम सांवरिया मेरे, घनश्याम सांवरिया मेरे, ओ खाटू श्याम सांवरिया मेरे, मेरा कोई ना सहारा बिना तेरे, खाटू श्याम सांवरिया मेरे। जय श्री श्याम, जय श्री श्याम।